सब्जी दर्वार हेलो बच्चो नवांकुर डिजी लेसन में आप सभी बच्चों का हारदेख स्वागत है आज हम पिशाई हिंदी के अंतरगत सब्जी दर्वार पाट का अध्यन करेंगे तो आईए शुरू करते हैं सब्जी दर्वार सा पे छोटी एकी मात्र सिंग बड़ा हा सा और ना सिंगाशन पा और पर बड़ा ला लाल टा बड़ा मा छोटा ता और तमाटर सिंगाशन पर लाल टामाटर पा पा पे अंकी बिंदी पंग बड़ा खा पंखा जा ला टे जलते मा में बड़ा उती मात्र मू ला में बड़िये की मात्र ली मूली बड़ा गा जा उरा गाजर पंखा जलते मूली गाजर दा र बड़ा बा रा में बड़िये की मात्र ली दरवारी हैं आपे आई की मात्र है गा गा में उ की मात्र गो भा में बड़िये की मात्र भी गोभी, बड़ा आ, ला में बड़ा उकी मात्रा लू आलू दरवारी हैं गोभी, आलू बा, बापे आय की मात्रा और बिंदी, गा और ना बैंगन, शा, ल, ज, न, शल्जम, आधापा, बड़ा या, और ज, प्याज का, बड़ा चा, ला में बड़ा उकी मात्रा लू कचालू, बैंगन, शल्जम, प्याज, कचालू आये चारो लाइने फिर से पढ़ते हैं सिंगासन पर लाल टमाटर पंखा जलते, मूली गाजर दर्वारी हैं, गोबी, आलू, बैंगन, सल्जम, प्याज, कचालू यहाँ सिंगासन पर कौन बठा है, लाल टमाटर पंखा कौन जल रहा है, यह गाजर और मूली दर्वार में कौन-कौन है, गोबी, आलू, बैंगन, सल्जम, प्याज, और कचालू यह सब दर्वारी हैं आगे देखते हैं, ला, ला में आउ की मातर लो, का में बड़ी की मातर की लो की, भा, भा में चोटी की मातर भी यह बिन्दी रखी चोटी सी बिन, डी, डा में बड़ी की मातर भी बिन्दी, ता में ओ की मातर तो, रा में बड़ी की मातर भी तोरी, टा, टा पे चोटी की मातर तिन, जह बिन्दी रखी यह तिन, डे डामे की मात्र डे टिंडे लौकी पिंडे तोरी टिंडे मातर मतर लामे की मात्र लो वी पामे चोटी की मात्र वी बड़ाया लोविया, सामें एकी मात्रा से, और मा, सेम, चाप छोटी की मात्रा ची, अंकी बिंदी चिन, डामें एकी मात्रा डे, च चिन्डे, मटर, लोविया, सेम, च चिन्डे मा में एकी मात्रा में, था में बड़ी एकी मात्रा थी, मैं थी, बड़ा पा, ला, और का, पालक मा, मा में छोटी एकी मात्रा में, चा, चा में बड़ी एकी मात्रा ची, और राकी रेफ, क्या हुआ, मिर्ट जी अब ये रेफ लगती है उसके पहले राकाओ प्रियोग करते मा के बाद राकाओ प्योग फिर चा में बढ़ी एकी मात्रा चे तो क्या हो गया मिर्ची परमल मैथी पालग मिर्ची परमल पहरा देते कद्दू कट्ठल पहरा में रा बढ़ा है पहरा दा में एकी मात्रा ते देते का अधा दा में बढ़ा हो की मात्रा दू पहरा देते कद्दू कठल लौकी भिंडी तोरी तिंडे मटर लोबिया सेम चचंडे मैथी पालक मिर्ची परमल पहरा देते कद्दू कठल तो बच्चो जब राजा का धरवार लगता है तो उसमें दरवारी कौन कौन है इस पार्ट में राजा की दरवार में दरवारी होती है पंखा जलने वाली होती है तो इसमें पंखा जल रहे हैं गाजर और मूली पंखा कौन जल रहा है गाजर और मूली और दरवारी कौन है बैगन सलजम प्याज कचालू लौकी भिंडी तोरी टिंडे मटर लोबिया सेम चचिंडे मैं तीपालक मिर्ची परमल पहरा देते कद्दू कठल राजा भी सबजी ही है और पंखा जलने वाले भी सबजी मैंसे ही है ये पाड सबजीयों का दरवार है तो दरवारी भी सबजी वाले है राजा भी सबजी है और पंखा जलने वाले भी सबजी ही है तो आगे देखते हैं अब आया एक नमबर में सब्जियों के नाम ढूण कर गोला लगाना है तो लगाती हैं गोला सब्जियों के गोली लगाना है नमबर एक क्या है कटल क्या है कटल यहाँ यह क्या है सलजम फिर यहाँ है टमाटर फिर यह क्या है प्याज यहाँ क्या है गाजर यहाँ क्या है बिंडी यहाँ है सिमला मिरच यह है लोकी यह गोवी यह सब्जियों के नाम क्या क्या हुए लोकी प्याज आलू गाजर टमाटर सिमला मिरच गोवी बिंडी और सलजम आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांग के एक है सिंगहासन पर कौन बैठा है बताईए आप देखकर कौन बैठा है यह कौन है लाल टमाटर तो तरुआ सिंगहासन पर लाल टमाटर बैठा है आगे प्रश्न क्रमांग दो में है पंका कौन कौन चल रहा है तो बताईए आप देखकर यह कौन है गाजर और यह मूली तो गाजर और मूली पंका जल रहे है अवाया प्रश्न क्रमांग तीन सबजी दरवार में किन किन सबजियों के नाम आये हैं लिखिये तरहे सबजी दरवार में गाजर, मूली, गोभी, आलू, सल्यम, प्याज, कचालू, लौकी भिंडी, तोरी, टिंडे, मटर, लोबिया सेम, चचिंडे, मैथी, पालत, मिर्ची, परमल और कद्दू, कठल के सबजीयों के नाम आये हैं आगे देखते हैं प्रश्न क्रमांग चार आपको कौन-कौन सी सबजीयां पसंद है बताए बच्चो भिंडी, आलू, मटर, टमाटर और गाजर ये आपको पसंद है हाँ, तो बताए हमें भिंडी, आलू, मटर, टमाटर और गाजर की सबजीयां पसंद है आगे देखते हैं जोडी बनाई है किसकी जोडी बनाना है ये आपको इधर लिखा है लौकी, आलू और कटहल टमाटर अब यहाँ आपको सबजीयां दी गई है ये सबजीयों के नाम दिये गए है तो आपको सबजीयों के नाम से सबजीयों को मिलान करना है तो आईए मिलाते हैं ये क्या है लौकी ये क्या है आलू ये क्या है पटहलू और ये क्या है टमाटर ये जोडीयां बन गई बच्चो आपको चित्र देखकर सबजीयों को पहचानना है और सबजीयों के नाम याद करना है तो थेंक्यू बच्चो आपने सबजीयों को पढ़ा और इसको अपनी नोट बुक पर भी नोट करना है यानि कॉपी पर प्रशनोत्तर लिखना है धन्यवाद मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में